नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश 18 मार्च शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। राजस्थान विधानसभा में शुक्रवार को 19 जिले और तीन संभागों की घोषणा करके मुख्यमंत्री गहलोत ने बड़ा सियासी दाव खेला है। मुख्यमंत्री की ओर से की गई जिलों और संभागों की घोषणा को प्रदेश में नौ महीने के बाद होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों से भी जोड़कर देखा जा रहा है। वहीं सबसे दिलचस्प बात तो ये है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जिन उन्नीस नए जिलों की घोषणा की, उनमें से पाँच जिले ऐसे हैं जहाँ पर विधानसभा चुनाव में सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी को लगातार हार का सामना करना पड़ रहा है। सीएम अशोक गहलोत ने राजस्थान में उन्नीस जिलों की घोषणा के विधायकों और जनता का दिल जीत लिया है। नए जिलों और संभाग की घोषणा करने के बाद सबसे ज्यादा खुशी बालोतरा जिला मनाने को लेकर पचपदरा विधायक मदन प्रजापत को हुई। प्रजापत ने बालोतरा को जिला नहीं बनाने तक जूते नहीं पहनने का संकल्प लिया था। इस प्रण के बाद से वो हर जगह बिना जूते चप्पल के ही नजर आए। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान भी विधायक मदन प्रजापत ने नंगे पैर ही कदम से कदम मिलाए थे। अब उन्होंने जूते पहनने का निर्णय किया है। राजस्थान में आज से सभी निजी अस्पताल वापस बंद होने जा रहे हैं। इससे मरीजों की मुश्किलें बढ़ सकती है। वहीं सभी निजी अस्पतालों में सभी सरकारी योजनाओं को बंद कर दिया गया है। इसमें मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना, आरजीएचएस सहित अन्य योजनाओं को बंद कर दिया गया है। 18 मार्च की सुबह से सभी सरकारी योजनाओं को निजी अस्पतालों में बंद कर दिया गया है। वहीं रात आठ बजे से सभी निजी अस्पतालों को बंद करने की घोषणा की गई है। स्टेट ज्वाइंट एक्शन कमेटी कल तक सरकार के पक्ष में थी, लेकिन अब स्टेट ज्वाइंट एक्शन कमेटी वापस सरकार के विरोध में आ गई है। राजस्थान में अब शिक्षा विभाग ने आठवीं बोर्ड परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। ये परीक्षा 21 मार्च से शुरू होने वाली है। इस परीक्षा के प्रश्न पत्रों का वितरण आज किया जा रहा है। मालवीय नगर स्थित राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय से प्रश्न पत्रों का वितरण होगा। वितरण का कार्य दो पारियों में किया जा रहा है। पहली पारी में सुबह साढ़े आठ बजे से ग्रामीण इलाकों के स्कूलों के केंद्राधीक्षकों की प्रश्न पत्र लेने के लिए बुलाया गया है। यहां से केंद्राधीक्षकों को पेपर वितरित किए गए। कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच केंद्राधीक्षक पेपर लेने पहुंचे। पंजाब सरकार ने इंदिरा गांधी नहर में 26 मार्च से 29 मई 2023 तक नहर बंदी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। रखरखाव और साफ सफाई के लिए नहर में पानी की आपूर्ति बंद रखी जाएगी। पंजाब सरकार की अधिसूचना के मुताबिक 35 दिन आंशिक नहरबंदी रहेगी, जबकि 30 अप्रैल से 29 मई तक 30 दिन तक पूर्ण नहरबंदी रहेगी। इससे 10 जिले प्रभावित होंगे। जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी विभाग का हालांकि दावा है कि जोधपुर शहर में दीपावली के बाद हर दसवें दिन शटडाउन से की गई जल बचत पेयजल संकट के निवारण में कारगर साबित होगी। राजस्थान के कई हिस्सों में कल आंधी और बारिश होने के साथ ओले गिरे। मौसम के इस बदलाव से कुछ शहरों में दिन का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस तक नीचे आ गया। करौली के सपोटरा में कल देर शाम जबरदस्त बारिश हुई। वहीं राजधानी जयपुर में सात साल बाद मार्च में इतनी तेज बारिश देखने को मिली। बेमौसम बारिश और तापमान गिरने के बाद sriganganagar के कई हिस्सों में आज सुबह घना कोहरा देखने को भी मिला। मौसम केंद्र जयपुर के विशेषज्ञों के मुताबिक बारिश और ओलावृष्टि आज और कल भी प्रदेश के कई हिस्सों में हो सकती है।
गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि अडानी हिंडनबर्ग मामले में जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट ने दो सदस्यीय कमेटी बनाई है। जिन लोगों के पास इस मामले में कोई सबूत है, उन्हें ये सबूत इस कमेटी को दे देने चाहिए। अगर कुछ गलत हुआ होगा तो किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। उन्होंने शुक्रवार को दिल्ली में एक निजी चैनल के कार्यक्रम में कहा कि सभी को देश की अदालतों में भरोसा होना चाहिए। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से करवाई गई थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती और आरपीएससी की ओर से करवाई गई सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा के परिणाम जल्द जारी करने की युवा बेरोजगार लगातार मांग कर रहे हैं। इसे देखते हुए अब शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने भी दोनों भर्ती एजेंसियों को जल्द से जल्द रिजल्ट जारी करने के निर्देश दिए हैं। गौरतलब है कि प्रदेश के युवा बेरोजगारों ने हाल ही में मुख्यमंत्री प्रमुख सचिव कुलदीप रांका और सचिव आरती डोगरा से वार्ता करते हुए भर्ती परीक्षाओं के रिजल्ट जारी करने की मांग की थी। देश के ग्यारहवें सबसे व्यस्त एयरपोर्ट जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लगातार हवाई यात्री भार में वृद्धि हो रही है। 26 मार्च से शुरू होने वाले समर शेड्यूल में छह नए शहरों का भी सीधा जुड़ाव जयपुर से हो सकेगा। एयरपोर्ट प्रबंधन के मुताबिक डीजीसीए को शेड्यूल भेजने के बाद अप्रूवल मिल चुकी है। अब एयरलाइन कंपनियों अपने हिसाब से उड़ानों के शेड्यूल को तय कर रही हैं। इसके साथ ही एक नई इंटरनेशनल उड़ान भी शुरू होगी। इस बीच इंटर स्टेट कनेक्टिविटी में जयपुर से इंडिगो स्पाइस जेट एयरलाइन की जैसलमेर उदयपुर के लिए एक एक नई उड़ान शुरू होगी। जैसलमेर में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत हेल्थ डिपार्टमेंट ने कोल्ड ड्रिंक और पैकिंग वाटर के सैंपल लिए। Food safety officer Praveen Chaudhary ने जैसलमेर शहर में चार अलग अलग दुकानों और गोदामों से सैंपल लेने की कार्रवाई की। प्रवीण चौधरी ने बताया कि शनिवार को carbonated water, cold drink, fruit juice, fruit drinks और पैकेज ड्रिंकिंग वाटर के चार सैंपल अलग अलग जगहों से लिए गए। सभी सैंपल को सीज कर जोधपुर स्थित लैब में जांच के लिए भिजवाया गया। सैंपल की जांच रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई होगी। अजमेर डिस्कॉम श्रमिक संघ के प्रतिनिधि मंडल ने प्रबंध निदेशक एन एस निर्वाण व टेक्निकल डायरेक्टर ए के गुप्ता से मुलाकात की और अपनी मांगों और समस्याओं के समाधान की मांग की। इस दौरान पुष्प गुच्छ भेंट किया। डिस्कॉम श्रमिक संघ के कार्यकारी अध्यक्ष विनीत कुमार जैन ने बताया कि समयबद्ध रूप से कर्मचारियों के प्रमोशन एवं तकनीकी कर्मचारियों के पदनाम परिवर्तन करने, अनुकंपा नियुक्तियां करने, डीपीसी करने की मांग रखी। इस पर प्रबंध निदेशक ने उचित कार्रवाई का भरोसा दिलाया। राजस्थान के लाखों युवाओं का इंतजार खत्म हो गया है। शिक्षक भर्ती परीक्षा के आंसर की जारी हो गई है। ऐसे में भर्ती परीक्षा में शामिल हुए किसी भी अभ्यर्थी को अगर परीक्षा में आए किसी सवाल या फिर जवाब पर आपत्ति है तो वो 20 से 22 मार्च तक राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपनी आपत्ति दर्ज करवा सकेंगे। उम्मीदवारों की आपत्ति के समाधान के बाद फाइनल आंसर की जारी की जाएगी। इसके बाद अप्रैल के आखिरी या फिर मई के पहले सप्ताह में शिक्षक भर्ती परीक्षा का फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल में एएसआई भर्ती परीक्षा 2023 के एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए गए हैं। आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करके एडमिट कार्ड डाउनलोड किया जा सकता है। सीआरपीएफ एएसआई स्टेनो के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद पैटर्न और मार्किंग स्कीम की जांच जरूर करें।
इस बार भी एएसआई पदों के लिए सीआरपीएफ परीक्षा ऑनलाइन आयोजित की जाएगी। एएसआई भर्ती परीक्षा 2023 में एक पेपर होगा जिसमें 100 वास्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और सभी प्रश्न डेढ़ घंटे में हल करने होंगे। वीरांगना मधुबाला मीणा अपने गांव सांगोद में हैं। कोटा जिले में स्थित इस गांव में पिछले छह दिन से वीरांगना के आवास के बाहर पुलिसकर्मी तैनात हैं। बाजार में सामान लेने जाने या फिर मंदिर जाते समय पुलिस जवानों के पीछे पीछे चलने के कारण वीरांगनाएं परेशान हैं। वीरांगना के घर का राशन खत्म होने की सूचना पर सांगोद के पूर्व विधायक व भाजपा नेता हीरालाल नागर शुक्रवार को जरूरत की राशन सामग्री लेकर वीरांगना के घर पहुंचे। नागर ने पुलिस के आला अधिकारियों से वीरांगना के घर के बाहर पुलिसकर्मियों के तैनात करने का कारण पूछा, लेकिन उन्हें संतोषजनक जवाब नहीं मिला। हीरालाल ने कहा कि देश की वीरांगनाओं का सम्मान किया जाना चाहिए। गर्मी की दस्तक के साथ ही झुंझुनू मंडी में गर्मी के फलों की आवक शुरू हो गई है। शुरुआत में सीजन के फलों के दाम अभी महंगे हैं, इसलिए आम आदमी की पहुंच से बाहर हैं। फलों के राजा आम भी बाजार में दिखाई देने लगा है। आम के दाम महंगे होने से आम आदमी खरीदारी से दूरी बनाए हुए है। इधर केले की फसल कम होने से बाजार में दाम बढ़े हुए हैं। केले के साथ साथ अनार और सेब के भी दाम बढ़े हुए हैं। इस बार केले की फसल बहुत कम हुई है, इसलिए दाम 40 से 50 रुपए तक बने हुए हैं। नवरात्र व रोजे के दौरान दाम और भी बढ़ सकते हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।